मार्केट में आप देखें तिरासी सौ के बेहद पास हैं और थोड़ी देर पहले हेमंत भी हमारे साथ जुड़े थे, उन्होंने भी यही कहा कि थोड़ी सी आप सावधानी रखें और यहाँ पे आपको बहुत ही स्पेसिफिकली आपको ट्रेड करना होगा। एकदम से इंडेक्स पे ट्रेड करने से भी थोड़ा सा रुक जाएं। हाँ, अगर हैं तो बैंक Nifty अट्ठारह हज़ार दो सौ के ऊपर उनको ठीक लग रहा है और वहाँ पे कुछ एक पोजीशन बनाना चाहते बना सकते हैं। कुछ एक सरकारी बैंक में येस बैंक, आई सी आई सी आई उन्होंने दिया, और अगर आप माफ़ कीजिए निजी बैंकों में, और अगर सरकारी बैंक को देखना चाहते हैं तो केनरा बैंक और पंजाब नेशनल बैंक एक होगा। कार्यक्रम की शुरुआत तो बेहतर नोट पे हुई थी और बाजार चला भी, लेकिन अब हम टॉस कर रहे हैं मृत्युंजय को कमोडिटीज मार्केट के लिए। लेकिन इस बीच एक दुखद खबर ये भी है कि ओमपुरी अब इस दुनिया में नहीं रहे। छियासठ साल की उम्र में उन्होंने अपना शरीर को त्याग दिया, तो अब वो हमारे साथ नहीं है। तो ये हार्ट अटैक की वजह से उनकी मृत्यु हुई है। थोड़ी देर पहले ये खबर आई है। मृत्युंजय हमारे साथ जुड़ चुके हैं कमोडिटी का हाल के लिए। मृत्युंजय।
शुक्रिया डिम्पी। और Commodity market की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आज gold का मार्केट दबाव में तो है, लेकिन अभी भी बाजार एक महीने की ऊंचाई के आसपास ट्रेड कर रहा है और gold का भाव ग्यारह सौ उन्नासी डॉलर प्रति औंस के करीब है और चांदी का भाव सोलह डॉलर साठ सेंट प्रति औंस के करीब है। जो कुछ आर्थिक आंकड़े आए हैं अमेरिका में वो जानना आपके लिए ज़रूरी है। यू एस जॉबलेस क्लेम करीब तैंतालीस साल में साल में सबसे कम आया है पिछले हफ्ते। ये इस बात के संकेत हैं कि अमेरिकी इकोनॉमी में लगातार इंप्रूवमेंट हो रही है और अब बाजार की नज़र दिसंबर नॉन फार्म पेरोल के आंकड़ों पर टिकी हुई है। किस तरह के आंकड़े आते हैं, माना जा रहा है कि ये आंकड़े भी अच्छे आएंगे, तो ऐसे में बुलियन के लिए दबाव की संभावना आगे भी बनी हुई है और मार्केट में बड़ी तेज़ी फिलहाल संभव नहीं दिख रही है। इसके अलावा अगर बात करें क्रूड की तो क्रूड का मार्केट दायरे में है। डब्ल्यू टी आई क्रूड का भाव चौवन डॉलर प्रति बैरल के आसपास है। ब्रेंट का भाव सत्तावन के करीब है। आ, सऊदी अरब ने उत्पादन में कटौती शुरू कर दिया है। जनवरी में सऊदी अरब का रोज़ाना उत्पादन चार लाख छियासी हज़ार बैरल यहाँ पर डेली कट हो रहा है प्रोडक्शन में। और पिछले हफ्ते अमेरिका में क्रूड का स्टॉक इकहत्तर लाख बैरल घटा है, यानी क्रूड में भी तेज़ी की वजह है। और इस बीच मार्केट की ओपनिंग हुई है। चांदी में बासठ रुपये की नरमी है, चालीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन के स्तर पर है M C x पर चांदी का भाव। gold में भी करीब पचास रुपये की नरमी है, सत्ताईस हज़ार नौ सौ के आसपास है M C x पर gold. तो शुरुआती दौर में दबाव में है। क्रूड का मार्केट बारह रुपये ऊपर है, रेंज बाउंड ट्रेड है यहाँ पर छत्तीस सौ पचास के स्तर पर यहाँ पर कारोबार होता हुआ दिख रहा है। और नेचुरल गैस में अच्छी तेज़ी आई है। शुरुआती दौर में करीब ढाई परसेंट तक दाम M C x पर नेचुरल गैस के बढ़े हैं। इसके अलावा निकिल में आ, दो रुपये की नरमी है, सिक्स नाइन्टी फोर के आसपास है M C x पर निकिल। और कॉपर का भाव बिल्कुल दायरे में है, तीन सौ अस्सी के आसपास यहाँ पर कॉपर में ट्रेड हो रहा है। जिंक में मामूली गिरावट करीब पिचासी पैसे की, एक सौ छिहत्तर के आसपास यहाँ पर ट्रेड। लेड में करीब चालीस पैसे की कमजोरी है, एक सौ अड़तीस के आसपास है भाव। तो ये आप देख रहे हैं मार्केट का ताज़ा हाल।
हमारे साथ दो एक्सपर्ट हैं, हमारे साथ नवनीत दमानी हैं, मोतीलाल ओसवाल कमोडिटी के हेड ऑफ रिसर्च, और साथ ही हमारे साथ रवि सिंह हैं, एस एम सी कॉमट्रेड के रिसर्च हेड। आप दोनों एक्सपर्ट का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। नवनीत, मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा, gold और सिल्वर का भाव आज दबाव में है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी दबाव है, लेकिन मार्केट अभी भी एक एक महीने की ऊंचाई को Hold कर रहा है gold का। क्या आउटलुक आप देख पा रहे हैं?
जी मृत्युंजय, अगर हम बात करें तो gold में अच्छी रैली, gold सिल्वर में अच्छी रैली देखने मिली लास्ट चार से पाँच सेशंस में और करीब तीन परसेंट के गेन्स है या लास्ट पांच सेशंस के अंदर, तो थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट स्वाभाविक है। आ, मुझे लगता है कि ये जो डॉलर इंडेक्स में करेक्शन सेटिंग हुआ है और प्रॉब्ली अब कोई डेटा पॉइंट कुछ खास है नहीं except for non farm payroll data today, तो तेजी बरकरार रहनी चाहिए। मैं हर डिप पे Buy करने का रिकमेंडेशन दूंगा। सत्ताईस हजार आठ सौ के आसपास Buy किया जा सकता है, सत्ताईस हजार छह सौ का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए और अट्ठाईस हजार एक सौ का टारगेट हो सकता है।
ठीक है, आ, आपका व्यू रवि क्या होगा gold और सिल्वर को लेकर के? इंट्राडे में क्या आपको लगता है कि सोने और चांदी में आ, Buy करके चलना ठीक रहेगा?
मृत्युंजय जी, फिलहाल थोड़ा सा मेरा डिफरेंट व्यू है। इस समय रुपी में जिस तरीके से स्ट्रेंथ लौटी है उसको देखते हुए यहाँ पर Buy करने से बिल्कुल बचना चाहिए। गैप ओपनिंग थोड़ा सा नीचे साइड पे खुला है। करंट लेवल सत्ताईस नौ सौ का चल रहा है, नौ सौ से नौ सौ पचास का लेवल पे एक बार Sell करना चाहिए। अट्ठाईस पचास पे स्टॉप लॉस लें। लोअर साइड में आप सत्ताईस हजार सात सौ पचास से छह सौ पचास तक के रेट देखने को मिल सकते हैं। ओवरऑल वीकनेस यहाँ पर फिर से एक बार गहरा सकती है। ग्यारह सौ अस्सी का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इंटरनेशनल लेवल पे है, तो मैं समझता हूँ कि थोड़ी सी यहाँ से एक Sell ऑफ आपको देखने को मिल सकता है। दूसरी तरफ आपने सिल्वर की बात की है, सिल्वर अगर देखें तो चालीस हजार तीन सौ पचास और तीन पाँच सौ के बीच में एक बार Sell करना चाहिए।
हाँ
ऊपर साइड में स्टॉप लॉस चालीस हजार छह सौ पचास का लगाएं, लोअर साइड में वापस उनतालीस नौ सौ तक के रेट देखने को मिल सकते हैं। ये जो तेजी है ये आज रुपी जो है इसका मूड खराब कर सकती है और वापस वीकनेस देखने को मिल सकती है।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और सिल्वर के ऊपर आपकी कॉल क्या है नवनीत? आपको क्या लगता है चांदी में आज का ट्रेंड?
जी मुझे सिल्वर में फिर से एक कॉन्ट्रेरियन बेट लेना है, मैं Buy करके चलूंगा। चालीस हजार तीन सौ पचास आएगा तो Buy करेंगे, चालीस हजार पचास का स्टॉप लॉस मेंटेन करिए और चालीस हजार आठ सौ पचास के ऊपर का टारगेट हो सकता है।
ठीक है, आ, क्रूड के ऊपर नवनीत आपका व्यू क्या होगा? क्रूड में बिल्कुल रेंज बाउंड ट्रेड है, लेकिन फंडामेंटल तेजी के हैं क्योंकि सऊदी अरब ने उत्पादन में कटौती शुरू कर दिया है और अमेरिकी ऊर्जा विभाग की रिपोर्ट आई है जिसमें यह कहा गया है कि अमेरिका में क्रूड का स्टॉक इकहत्तर लाख बैरल घटा है। क्या आउटलुक है आपका?
crude oil में हमने देखा है कि जो फंडामेंटल्स है वो ऑलरेडी काफी हद तक प्राइस इन हो चुके हैं और चौपन पचपन डॉलर की रेंज में crude oil एक स्टिफ रेजिस्टेंस ले रहा है। जब तक कन्विंसिंगली पचपन डॉलर ब्रीच करके Hold नहीं करेगा कपल ऑफ सेशन मैं तेजी नहीं करूंगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर Sell किया जा सकता है छत्तीस हजार अस्सी के आसपास, थर्टी सेवन थर्टी का स्टॉप लॉस रखना चाहिए और छत्तीस हजार से नीचे छत्तीस सौ के नीचे का हम भाव देख सकते हैं।
ठीक है, नेचुरल गैस के ऊपर रवि सिंह आपका व्यू क्या होगा? एन जी में भी आज एक बार फिर से एक्शन देखने को मिल रहा है और नेचुरल गैस का भाव यहाँ पर बढ़ा है और जो तेज़ गिरावट आई थी हाल में, उस गिरावट के बाद एक बाइंग लौटती हुई दिख रही है, लेकिन इस तेज़ी पर कितना भरोसा करना चाहिए?
देखिए, दो सौ पंद्रह का लेवल टूटा नहीं है, वापस यहाँ से पुल बैक देखने को मिल रहा है। दो सौ बत्तीस से पैंतीस रुपए तक का पुल बैक देखने को मिल सकता है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफी अच्छा है। दो सौ बीस के स्टॉप लॉस से एक बार Buy करना चाहिए। अपसाइड में दो सौ तीस से दो सौ बत्तीस का लेवल मिलता है, प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि आज लास्ट ट्रेडिंग डे है लास्ट वीकेंड का, तो मुझे लगता है कि एक बार एक बार यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग जरूर करके जाए।
ठीक है, आ, कॉपर के ऊपर नवनीत क्या व्यू है आपका? कॉपर में क्या आपको इंट्राडे के लिए कुछ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है?
जी, कॉपर में एक बहुत अच्छी रेंज में ट्रेड हो रहा है, नीचे तीन सौ अठहत्तर के आसपास और ऊपर में तीन सौ अठासी के आसपास। तो मैं हमेशा ये रेकमेंड करूंगा कि lower end of the range पे Buy किया जाए, तीन सौ अठहत्तर के आसपास Buy किया जा सकता है। तीन सौ चौहत्तर के नीचे स्टॉप लॉस मेंटेन करिए और तीन सौ तिरासी का टारगेट होगा।
ठीक है, और एग्री मार्केट में आज के लिए रवि आपका कमेंट क्या होगा? कहां पर आपको गुंजाइश आज दिख रही है मुनाफे की?
देखिए, तीन काउंटर ऐसे हैं जिनमें थोड़ी सी पॉजिटिविटी लौट सकती है। पहला है आर एम सीड, अगर आप इसको यहाँ पर उनतालीस चौदह का रेट अप्रैल का कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, एक बार Buy किया जा सकता है, वापस से चार हजार तक के रेट देखने को मिल सकते हैं। साथ ही सोयाबीन है जिसे जो कि अगर आप फरवरी का देखें तो वो तीन हजार पचपन पचास की रेंज में एक बार Buy किया जा सकता है, तीन हजार बीस के स्टॉप लॉस से। अप साइड में एक बार इकतीस सौ तक के रेट देखने को मिल सकते हैं। और तीसरा काउंटर है टर्मरिक। टर्मरिक के अप्रैल कॉन्ट्रैक्ट में सड़सठ सौ पचास रुपए का रेट चल रहा है, एक बार Buy करना चाहिए सत्तर रुपए के स्टॉप लॉस से।
हम्म
अप साइड में एक बार एक सौ बीस रुपए तक की रैली देखने को मिल सकती है। तो तीनों काउंटर काफी स्ट्रांग दिखते हैं आज के दिन के लिए।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रवि सिंह आपका और नवनीत दमानी आपका हमसे जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि आज बाजार में कहां पर कमाई के मौके हो सकते हैं। लेकिन साढ़े ग्यारह बजे हमारे साथ जुड़िए और जानिए दिन भर आज Commodity market में और किस तरह की बड़ी खबरें हैं, उसका क्या इंपैक्ट होगा मार्केट के ऊपर। हमारे साथ आज रविंद्र राव होंगे, आनंद राठी कमोडिटी के हेड ऑफ रिसर्च, और साथ ही हमारे साथ होंगे कुणाल शाह, निर्मल बंग कमोडिटी के हेड ऑफ रिसर्च।